नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख और आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। कई दिनों से किसानों का आंदोलन चल रहा है। किसान दिल्ली कूच की कोशिश में लगे हुए हैं। इस बीच ऐसी चर्चा हो रही है कि बड़े किसान ये खेल कर रहे हैं। ये बड़ी-बड़ी महंगी गाड़ियों में चलते हैं, जीन्स पहनते हैं, इनके पास बड़े ट्रैक्टर हैं, ये स्मार्टफोन और लैपटॉप का इस्तेमाल करते हैं। इस पर किसानों का कहना है कि लग्जरी लाइफ नहीं, सिर पर लाखों का लोन है। उनका यह भी कहना है कि ऐसी बातें उनमें फूट डालने के लिए की जा रही हैं। किसान संयुक्त मोर्चा ने 16 फरवरी को Bharat Bandh का आह्वान किया। Punjab Haryana बॉर्डर पर बैठे किसान दिल्ली कूच की जिद पर अड़े हैं, जिसके चलते बॉर्डर बंद कर दिए गए। मंगलवार 13 फरवरी से ये किसान बॉर्डर पर डटे हुए हैं। इस आंदोलन को लेकर एक हैरान करने वाला वीडियो सामने आया है, जो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। स्टोरी में आगे बढ़ने से पहले किसानों का ये वीडियो आपको दिखाते हैं। तो इस वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कैसे देश का अन्नदाता, यहाँ पर इसे कहा जा रहा है, जो शराब के लिए आंदोलन कर रहे हैं, सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। ये वीडियो जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसमें साफ देखा जा सकता है कि कुछ लोग गाड़ी में बैठे हैं और किसानों को शराब बांट रहे हैं। ये तस्वीरें Kisan Andolan की हैं, जो 13 फरवरी से बॉर्डर पर डटे हुए हैं और दिल्ली कूच करने पर अड़े हैं। इन तस्वीरों को देखकर हर कोई कह सकता है कि देश का किसान गरीब है। ये किसी भी तरह से नहीं लग रहा है। ये किसानों की हक की लड़ाई लड़ने के लिए आंदोलन कर रहे हैं। अब आपको दिखाते हैं वो किसान जो देश को बांटने की बात कर रहे हैं, जो अलग देश की मांग कर रहे हैं, वो इस देश में नहीं रहना चाहते। चलिए देखते हैं ये वीडियो।
अब तो बात ये है किसानों की, हम तो हम हमारी तो जो इंटरनेशनल बरादरी से बेनती है, हम लोग इन लोगों के साथ रहना ही नहीं चाहते। ये लोग जुल्म करते हैं हमारे से। नब्बे परसेंट जो कुर्बानी है वो पंजाबियों ने की है। सही है ना बात? सही है गलत है? और जा-, राज कौन कर रहे हैं हमारे पास? जो, जो देश के गद्दार हैं।
तो किसानों को दिल्ली में आने से रोकने के लिए शंभू और सिंघू बॉर्डर पर बैरिकेडिंग की गई और प्रदर्शनकारी किसानों पर आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए। उधर गोलों का असर कम करने के लिए किसानों ने भी गीली बोरियां, पानी के टैंकर, आसमान में पतंगबाजी और गैस मास्क का इस्तेमाल किया। प्रदर्शन को लेकर चर्चा है कि ये बड़े किसानों का खेल चल रहा है। इस पर प्रदर्शनकारी किसानों ने कहा, यह हमारे में फूट डालने के लिए कह रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। देखो हमारे ट्रैक्टर पर कितने लोन चल रहे हैं, 10-10 लाख रुपए का हमने लोन लिया हुआ है। वो सिर्फ ट्रैक्टर देखते हैं, हमें लोन लेने पड़ते हैं। हम इतने अमीर होते तो आत्महत्या क्यों करते। गेहूं और धान की एमएसपी पर सबसे ज्यादा खरीदी जो है वो Punjab में हो रही है और सबसे ज्यादा आवाज वहीं के किसान उठा रहे हैं। इसके जवाब में भी किसानों ने कहा कि सबसे ज्यादा काम करना पड़ता है, हमें ज्यादा मरना पड़ता है, हमें ज्यादा मर रहे हैं, हमें कनेक्शन बोर्ड लगाने पड़ते हैं, सब कुछ इसलिए हमारे ऊपर ज्यादा लोन है। किसान नेता सरवन सिंह पंढेर ने कहा, Punjab, Haryana और पश्चिमी यूपी में स्थिति किसानों की ठीक है तो ये फसलें वहां थोड़ी सी खरीदी जा रही हैं। अगर यहाँ भी खरीदी नहीं होती तो किसानों की हालत इससे भी ज्यादा दयनीय होती। और एक और किसान नेता ने कहा कि अब जो रेट मिलता है वो किसानों को एमएसपी का वो एक तरह का वेंटिलेटर है। वेंटिलेटर सिर्फ जिंदा रखने के लिए लगाया जाता है। अब अगर वेंटिलेटर को भी कमजोर कर देंगे तो फिर किसान जिंदा कैसे रह पाएगा। किसान एमएसपी यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहा है। इसे लेकर सरकार का कहना है कि एमएसपी से लेकर सरकारी खजाने पर 17 लाख करोड़ रुपए का कर्ज बढ़ जाएगा। इस पर किसानों ने कहा कि सरकार ये नहीं देख रही, जो एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स हैं उनको दरिया में तो फेंकेगी नहीं, उसको बेचेगी ही और उससे जो आय होगी वो इससे निकलेगी या नहीं निकलेगी। किसान नेता ने कहा है कि अगर इनकी नीयत साफ है तो महंगाई बढ़ने की संभावना रत्ती भर भी नहीं है। किसान नेता ये भी कह रहे हैं कि हम जो पेस्टिसाइड ले रहे हैं उस पर इतनी लूट है कि डिब्बे पर एमआरपी 800 रुपये प्रति लीटर लिखा जाता है, लेकिन बिकता है 200 प्रति लीटर में। उसमें भी लूट इतनी की गुंजाइश छोड़ी गई है। उन्होंने कहा है कि जब 200 में बेचा जाता है तब भी उसमें कमाई होती है। ये जो कॉरपोरेटरों के पक्ष में बातें की जा रही हैं उन पर अंकुश लग जाए, चीजें रियल रेट में मिले, लेकिन किसान अपनी सफाई में कुछ भी कहे, लेकिन आंदोलन से आने वाले वीडियो भी किसानों की अलग कहानी बयां कर रहे हैं। ये तस्वीरें ताकीद करती हैं कि किसान चुनावों से ऐन पहले सिर्फ दबाव की राजनीति कर रहे हैं और ये किसके शय पर हो रहा है। Kisan Andolan दोबारा शुरू हो चुका है। इसके लिए जो वक्त चुना गया उसकी दाद देनी पड़ेगी। चुनाव सिर पर है, इसलिए दिल्ली को घेरने की योजना जरूरी थी, लेकिन इनको इस समय जरूरत थी, ये सवाल महत्वपूर्ण है। जी हाँ, ये जो समय, जो टाइमिंग चुनी गई है आंदोलन के लिए, वो कई सवाल खड़े कर रही है। जाहिर है ये जरूरत कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को सबसे ज्यादा थी। पिछली बार जब Punjab में कांग्रेस की सरकार थी तो उस वक्त के मुख्यमंत्री ने बहुत ही चालाकी से आंदोलन को दिल्ली के दरवाजे पर धकेल दिया था। सिर्फ धकेला ही नहीं बल्कि पीछे से किसानों की मदद तक की गई थी। अंग्रेजी वाले जिसको लॉजिस्टिक फैसिलिटीज कहते हैं वो सभी मुहैया करवाई गई। आंदोलन से कांग्रेस को कोई फायदा हुआ या नहीं ये तो वो नहीं जानती होगी, लेकिन जो मुख्यमंत्री अति उत्साह में था उसका जरूर उत्साह भंग हो गया। अब मोहरे बदल चुके हैं। Punjab में केजरीवाल की आम आदमी पार्टी सत्ता पर है, लेकिन उसके मुखिया arvindkejriwal बड़े संकट में हैं। ईडी ने उन्हें दिल्ली के शराब घोटाले के मामले में छठी बार भी समन जारी कर दिया है। इस जांच में केजरीवाल के तीन साथी सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया और संजय सिंह पिछले लंबे अरसे से जेल में हैं। जमानत के लिए हाथ पैर मारते रहते हैं, लेकिन नसीब नहीं होती। जरूर कोई पुख्ता सबूत रहे होंगे। अब शायद वही सबूत केजरीवाल की ओर झांक रहे हैं, इसलिए ईडी उन्हें बार-बार बुला रही है, लेकिन वो उसके सामने नहीं जा रहे। इस बीच किसानों के आंदोलन के सहारे वो खुद को बचाने की जुगत भी लगा रहे हैं। तो इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि कांग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी दोनों मिलकर इस आंदोलन को हवा दे रहे हैं।
ਤੋਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਟਰਾਲੀਆਂ ਬਈ।
ਅਰਜਨ ਅਰਜਨ ਆ ਗਿਆ ਬਈ। ਆ ਯੂਥ ਬਈ ਰਾਣੀਆਂ ਬਿਲਕੁਲ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਨੇੜੋਂ ਬਈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਠਿਆਂ ਤੋਂ ਲਾਹੌਰ ਨੇੜੇ ਦੀਂਹਦਾ ਵਾ, ਉੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਪਿੰਡ ਬਈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਏ ਬਈ ਸ਼ੇਰੋ। ਆ ਆ ਰਿਹਾ ਕਾਫਲਾ ਬਈ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰ ਦਿਓ। ਹਜੇ ਕਾਫਲਾ ਮੁੱਕਾ ਨਹੀਂ ਆ, ਨਵਾਂ ਹੀ ਬਈ, ਨਵਾਂ ਟਰੈਕਟਰ ਆ ਬਈ, ਇਹ ਨਾ ਔਖਾ ਚੜਦਾ ਚਗਾਵਾ। ਜੌਨ ਡੀਅਰ, ਜੌਨ ਡੀਅਰ ਬਾਈ, ਜੌਨ ਡੀਅਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਏ ਸ਼ੇਰੋ। ਉਹ Punjab ਵਾਲਿਓ, Punjab ਦੇ ਨੌਜਵਾਨੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ ਲੜਾਈ ਆ ਬਈ।
आप काफिला देखिए ट्रैक्टरों का लगातार बढ़ रहा है।
ਹਾਂਜੀ, ਆ ਗਿਆ ਬਈ
आप सभी से दरख्वास्त है कि इस वीडियो को जरूर शेयर कर दें ताकि जो ये किसानों का जो काफिला है ये पहुंच सके लोगों तक।
ਸਵਰਾਜ 855 ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਬਈ, ਸਵਰਾਜ 855। ਵਾਹ ਬਈ, ਮਹਿੰਦਰਾ 475, ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਈ।
मीडिया तो गोदी मीडिया तो दिखा नहीं रहा है, पर आप लोग जरूर इसको शेयर करें।
ਆ ਅਜੇ ਦੇਖਦੇ ਜਾਓ, ਹਜੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਵਿੱਚ ਛੱਡਣਾ ਪੈਣਾ ਵਾ ਲਾਈਵ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਵਾਨਾ ਹੋਣਾ ਵਾ। ਹਜੇ ਦੂਜੀ ਲਾਈਨ ਅਸੀਂ ਰੋਕੀ ਹੋਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਇੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਖੜੀ ਆ। ਆ ਬਈ 855 ਅਰਜਨ ਬਈ, ਅਰਜਨ 855, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬਾਈ। ਹਾਂ, ਬਸ 20000 ਤੇ ਲੈ ਲਈਏ ਨੱਪ ਨੱਪ ਕੇ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਏ ਬਈ। ਮਹਿੰਦਰਾ 575 ਬਈ, ਆ ਚੱਲਿਆ ਜੇ ਮਹਿੰਦਰਾ 575 ਬਈ। ਅੰਦੋਲਨ ਬਣਾਤਾ ਤੁਸੀਂ, ਅੰਦੋਲਨ ਬਣਾਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਖੋਤੀ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀਆਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਪਸਤ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਦਾ ਅੰਦੋਲਨ ਖੜਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਇਹ ਭਰਾ ਤੁਹਾਡੀ ਦੇਣ ਆ, ਆ ਖੜਾ ਕਰਤਾ ਅੰਦੋਲਨ ਤੁਸੀਂ ਬਈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਏ ਬਈ।
इस बीच किसान संगठनों से अगली बातचीत के लिए 17 फरवरी का दिन मुकर्रर हुआ है। इसको लेकर मोदी सरकार ने अपनी तैयारियां भी पूरी कर ली हैं। इस बातचीत की जानकारी देते हुए केंद्रीय मंत्री anuragthakur ने भी बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा, मुझे विश्वास है कि रविवार को भी अच्छे वातावरण में बातचीत होगी और इन मुद्दों के हल के लिए हम आगे बढ़ेंगे। कानून व्यवस्था राज्य का विषय है, उन्हें अपने यहाँ कानून व्यवस्था बनानी है। मुझे पूरा विश्वास है कि प्रदर्शनकारी कोई हिंसा या तोड़फोड़ नहीं करेंगे। इसी के साथ anuragthakur ने congress को भी मुंह तोड़ जवाब दिया है। तो क्या कहा है anuragthakur ने, देखते हैं इस वीडियो में।
किसान संगठनों से मिलने के लिए वो आए, वार्ता भी बहुत अच्छी हुई और अगली वार्ता का समय भी रविवार का तय हुआ है। मुझे पूर्ण विश्वास है रविवार को भी अच्छे वातावरण में बातचीत होगी और इन मुद्दों के हल के लिए हम आगे बढ़ेंगे। जहां तक आपने पूछा कि केंद्र ने क्या किया, कुछ विपक्षी दल सवाल उठा रहे हैं, मैं इतना ही कहूंगा, अगर पांच छह मुद्दों को देखा जाए, खाद, पानी, एमएसपी पर खरीद या फिर बैंकों से ऋण से लेके मुआवजे तक, इन सभी पहलुओं पर जो मोदी सरकार ने किया है वो आज तक किसी सरकार ने नहीं किया।
सात लाख करोड़ रुपया 2013-14 में ऋण दिया था कांग्रेस के समय, मोदी जी की सरकार के समय पिछले साल 20 लाख करोड़ से ज्यादा ऋण।
तो Kisan Andolan में बैठे किसानों की वजह से आम जनता को भी काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। लोगों को यातायात करने में भी खासी दिक्कतें हो रही हैं। ट्रैफिक जाम से लेकर लोगों को टैक्सी और ट्रैवलिंग के लिए गाड़ियां तक नहीं मिल पा रही हैं। इस बीच सोशल मीडिया पर भी कई तरह के वीडियो सामने आ रहे हैं जो वायरल हो रहे हैं, जो Kisan Andolan से जुड़े हुए हैं। इन वीडियो में देखा जा सकता है और ऐसा ही एक वीडियो है जिसमें ये लड़कियां किसानों पर नाराज होती हैं। ये लड़कियां किसानों को गालियां देती हैं, इसके साथ ही ये लड़कियां काफी भद्दे इशारे भी करती हैं। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है। वीडियो बेहद भद्दा, भद्दा कहा जा सकता है और कार में बैठी लड़कियों का गुस्सा देखकर आप भी दंग रह जाएंगे। दरअसल कार सवार लड़की किसानों से उस समय भिड़ गई जब किसानों ने उसे आगे जाने से रोका। वायरल वीडियो में लड़की किसानों को गंदे इशारे भी कर रही है। इस दौरान उसके कार के सामने कई बुजुर्ग किसान भी नजर आए। उससे यहाँ पर इतनी गंदे इशारे किए, साथ ही गालियां भी दी किसानों को। लड़की का कहना है कि आप हमें क्यों रोक रहे हैं। उसे किसान कोशिश करते दिखते हैं, लेकिन युवती ने भी भद्दी गालियों की झड़ी लगा दी। ये वीडियो हम आपको ब्लर करके दिखा रहे हैं क्योंकि वायरल वीडियो में लड़कियों के इशारे इतने गंदे हैं कि हम आपको ये वीडियो नहीं दिखा सकते। तो जिस तरह से आंदोलन से वीडियो जो सामने आ रहे हैं वो कई सवाल खड़े कर रहे हैं। आम लोग इस आंदोलन से काफी दिक्कत में हैं, तो वहीं सरकार की तरफ से भी लगातार बातचीत की पेशकश की जा रही है, लेकिन बातचीत का कोई नतीजा नहीं निकल रहा है। वहीं आंदोलन को लेकर जो टाइमिंग चुनी गई है वो भी कई सवाल खड़े कर रही है। वैसे भी ये Kisan Andolan नहीं बल्कि मोदी हटाओ आंदोलन ज्यादा दिख रहा है, क्योंकि किसानों ने चुनाव से ऐन पहले जिस तरह से एमएसपी को लेकर आंदोलन छेड़ा है वो कई सवाल खड़े कर रहा है। और ये किसान बॉर्डर पर डटे हुए हैं जो दिल्ली में आना चाहते हैं। वहीं आंदोलन में कई देश विरोधी गतिविधियों को भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। जिस तरह से किसानों को शराबें बांटी जा रही हैं, जिस तरह से खाना मुहैया कराया जा रहा है और खाने में पिज्जा से लेकर हर तरह का खाना मौजूद है, वो भी बता रहा है कि यहाँ पर किस तरह की लेविश या लग्जूरियस लाइफ जो है वो इन किसानों को दी जा रही है, जो सुविधाएं दी जा रही हैं। तो यह Kisan Andolan कम, मोदी हटाओ आंदोलन ज्यादा दिख रहा है। अब देखना ये होगा कि जो रविवार को बातचीत होगी या 17 फरवरी को जो बातचीत होने वाली है किसानों के साथ, उसमें क्या नतीजा निकल कर आता है। लेकिन Kisan Andolan से जो वीडियो आ रहे हैं वो काफी हैरान करने वाले हैं। तो स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।